नमस्कार प्रिय मित्रों, मकर लग्न वाले लोग अपनी बातों को सिक्रेट रखने वाले होते हैं। मंगल पराक्रम और तेज के कारक होते हैं। मंगल और शनि आपस में शत्रु है। मंगल की तीन दृष्टियां होती हैं, चौथी, सातवीं और आठवीं। मकर लग्न में मंगल आपकी दसवें घर में बैठे हैं। मंगल शुक्र की राशि में बैठे हैं। यहां से मंगल आपके पहले, चौथे और पांचवें घर पर देखेंगे। मंगल दसवें घर में बलवान हो जाते हैं। मंगल आपके लग्न को देखकर आपको जिद्दी बनाएंगे। आपको बहुत ही जल्दी गुस्सा भी आ जाएगा। मंगल यहां से आपके सातवें घर को देखेंगे। मंगल अपने ही घर को देखेंगे, जिसके कारण ऐसे लोगों के पास बहुत सारी जमीन जायदाद होती है। यहां से मंगल आपके पांचवें घर को भी देखेंगे और आपको संतान प्राप्ति भी होती है। आपकी पढ़ाई भी अच्छी रहती है। शुक्र आपकी कुंडली में अच्छी पोजीशन में नहीं होंगे तो मंगल संतान प्राप्ति में और पढ़ाई में प्रॉब्लम बढ़ाएंगे। मंगल के उपाय के लिए आपको हनुमान चालीसा का नित्य पाठ करना चाहिए।